जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको पता है कि आपके जो एग्ज़ाम लगे हुए हैं, चाहे वनरक्षक हो या फिर ग्राम विकास अधिकारी यानी UPSSSC VDO के, ठीक, ये री एग्ज़ाम है, ठीक है, तो इनके एग्ज़ाम इसी साल होने हैं। उसके अलावा उत्तर प्रदेश पुलिस, उत्तर प्रदेश रेडियो पुलिस या फिर दोस्तों यूपी पेट, तो दोस्तों इन सभी के लिए हम ये क्लास लेकर के आ रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि जो चीज़ें पिछले साल पूछी गई, यानी कि चाहे इसमें आपके यूपीएसआई के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, ठीक है, 2020 में जो चौवन सेट हुए थे, ठीक है, और उसके अलावा यूपीएएसआई हो गया, और उसके अलावा दोस्तों आपके UPSSSC VDO के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गए जो चार शिफ्टों में 2018 में होते जिसका एग्जाम होना है, या फिर दोस्तों आपके जूनियर असिस्टेंट हो गया, ठीक है, उसके अलावा मैं बता दूं आपका फॉरेस्ट गार्ड। तो इन सभी लेटेस्ट पेपरों के क्वेश्चन हम इसमें शामिल करते हुए लेकर के एक नए सिरे से चल रहे हैं। और मैं आपको ये यकीन दिला दूं कि भैया जब आपका पेपर होगा तब आपको समझ में आएगा कि हिंदी हमने कैसी पढ़ाई है, ठीक है। तो खास करके दोस्तों हम लेवल लेके चल रहे हैं वन रक्षक और ग्राम विकास अधिकारी, मतलब एकदम तगड़ा लेवल लेकर के चल रहे हैं, ठीक है, उस लेवल से हम पढ़ाएंगे। और इसके अलावा बता दूं कि उत्तर प्रदेश के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, अगर आप हिंदी पढ़ लेते हैं तो पुलिस का दोस्तों आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाइएगा, हिंदी में कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। तो आज बता दें आपकी दूसरी क्लास है, आपको बता दें कि अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस या फिर ग्राम विकास अधिकारी या फॉरेस्ट गार्ड या किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो आप जाइए हमारे प्लेलिस्ट पर, हमने प्लेलिस्ट बना दी है और सभी प्लेलिस्ट का लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मैं आपको दिखा दूं, अगर प्लेलिस्ट पर आप जाते हैं, देखिए आप जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं उस लिए उसके लिए हिंदी पढ़िएगा। देखिए अगर आप UPSSSC वनरक्षक या फिर वीडियो की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी UPSSSC VDO and वनरक्षक। देखिए इसको हम किस लिए बनाए हैं, क्योंकि इसमें दोस्तों पत्र लेखन पूछा जाएगा, तो पत्र लेखन हम पहले से पढ़ा चुके हैं, ठीक है, इसमें देख सकते हैं। तो इसमें आपको अगर पढ़ना है, अगर वनरक्षक और वीडियो के लिए पढ़ना है तो आप ये प्लेलिस्ट पढ़ेंगे। अगर दोस्तों आपको यूपी पुलिस के लिए पढ़नी है तो आप ये पढ़ सकते हैं, यूपी पुलिस दो हज़ार बाईस संपूर्ण हिंदी वाला बैच, ठीक है, तो इसको पढ़ेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट संपूर्ण हिंदी हम कराएंगे दोस्तों, ठीक है। और आपको बता दें कुछ ही समय बाद हम यूपी स्पेशल की भी क्लासेस शुरू करेंगे, फिर उसके बाद धीरे धीरे हम आपकी कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, मतलब जीके और हिंदी, ये दो पोर्शन आपका हम कंप्लीट कराने वाले हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों आप, आपको पता है आज हमारा दूसरा पार्ट है। हम देख रहे थे पहले पार्ट में हिंदी भाषा का विकास क्रम, तो हमने देखा था पहले पार्ट में हमने देख लिया है कि संस्कृत भाषा के बारे में देख लिया कि वैदिक संस्कृत 1500 ईसा पूर्व से लेकर के 1000 ईसा पूर्व तक चलता है, और संस्कृत को हम दो भागों में बांट देते हैं, लौकिक और वैदिक संस्कृत। तो इनके बारे में हमने पहले पढ़ लिया। चलिए इसके आगे शुरू करते हैं और आपको बता दें कि भैया जो आप लोगों ने बहुत अच्छे कमेंट किए दोस्तों, उससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, ठीक है, तो हम आपके लिए और भी अच्छी मेहनत करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो देखिए पहले वीडियो हमने देखा था, क्योंकि हमने बताया था कि हिंदी भाषा को हम दो तीन भागों में बांटते हैं, है ना। तो दोस्तों अब मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा काल यानी कि 500 ईसा पूर्व से लेकर के 500 ईस्वी तक चलेगा, ठीक है। देखिए पहले पता है आपको कि ईसा पूर्व घटते हुए होते हैं, फिर दोस्तों ईस्वी बढ़ते हुए क्रम में होता है। जैसे 500 ईसा पूर्व के बाद 499 ईसा पूर्व आया, इस तरह से घटते हुए जाएंगे, फिर जीरो तक जाएगा, फिर जीरो दोस्तों 1 2 3 4 चलते हुए 500 ईस्वी तक आएगा, ठीक है। तो इनको दोस्तों मुख्यतः हम तीन भागों में बांटते हैं। पहला पाली हो जाएगा, पाली हो जाएगा 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक, ठीक है। दूसरा प्राकृत हो जाएगा 1 ईस्वी से लेकर के 500 ईस्वी तक, फिर अपभ्रंश हो जाएगा 500 ईस्वी से लेकर के 1000 ईस्वी, और फिर अवहट्ट आ जाएगा 900 ईसा पूर्व ईस्वी से लेकर के दोस्तों 1100 ईस्वी के आसपास तक, ठीक है। मगर दोस्तों मुख्यतः हम ये तीन ही मानते हैं। चौथा देखिए बहुत से लोग अपभ्रंश में ही अवहट्ट को गिन लेते हैं, तो याद रखेंगे, मगर इनके बारे में सबके बारे में हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पहला पालि भाषा से, ठीक है। देखिए समझिएगा 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक ये पालि भाषा रही है। अब देखिए आपसे पूछ ले कोई कि पाली का अर्थ क्या होता है दोस्तों, तो आपको पता है पाली का अर्थ होता है बुद्ध वचन, क्योंकि आपको पता है कि महात्मा बुद्ध ने दोस्तों पालि भाषा को ही प्रयोग किया था, ठीक है, आपको पता है, ठीक है, पालि भाषा का प्रयोग किया था। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है, तो दोस्तों प्रथम देश भाषा कौन सी हो जाएगी, पाली हो जाएगी। अब देखिए क्वेश्चन समझिएगा, गलत मत करिएगा कि देखिए देव भाषा, देव मतलब क्या, देवताओं की भाषा। अगर देव भाषा पूछेगा तब आपको बताना है संस्कृत। क्या बताना है, संस्कृत, क्योंकि देवताओं की भाषा क्या है, संस्कृत। और देश भाषा पूछेगा, देखिए संस्कृत के बाद कोई भाषा हुई है तो वो पाली हो गई, ठीक है। तो प्रथम देश भाषा कौन सी हो गई, पाली हो गई। क्वेश्चन याद रखेंगे कि पाली क्या है दोस्तों, प्रथम देश भाषा है, ठीक है दोस्तों। और आपको बता दें कि पाली को ही प्रथम प्राकृत भी कहते हैं, याद रखेंगे। देखिए प्राकृत अलग है, मगर दोस्तों पाली को ही प्रथम प्राकृत भी कह देते हैं। और यही क्वेश्चन आपके इसी साल यूपीएसआई 2021 में एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने लेकर आए हैं। पूछा गया क्वेश्चन है कि किसे दोस्तों प्रथम प्राकृत के नाम से भी जानते हैं, ठीक है दोस्तों, किसको जानते हैं, तो पालि भाषा को, ठीक है, याद रखेंगे। पालि भाषा कैसी भाषा है, तो प्रथम देश भाषा है और प्रथम प्राकृत भी कहते हैं। और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में यूपीएसआई में पूछा गया है कि पालि भाषा का सर्वप्रथम प्रयोग किस व्याकरण ने किया था, तो कच्चायन ने। देखिए एक कच्चायन नाम के व्याकरण थे जिन्होंने व्याकरण लिखा है। तो पालि भाषा का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले व्याकरण कौन से थे, कच्चायन थे। ये इसी साल का पेपर है दोस्तों, आप देख लीजिएगा पेपर। अगर आपको लगता है कि हम ऐसे क्वेश्चन लेके आ रहे हैं तो आप पेपर देखिएगा पहले, फिर समझ में आपको आ जाएगा, ठीक है। समझ गए कि भैया प्रथम प्राकृत किसको कहते हैं, पाली को। पालि भाषा के पहले व्याकरण कौन है, तो कच्चायन है, ठीक है। और दोस्तों संस्कृत, भाषा की अपभ्रंश क्या है? तो पाली है। समझिएगा, देखिए समझने की कोशिश करिएगा, ये भी क्वेश्चन आपके यूपीएसआई 2021 में पूछा गया। देखिए अपभ्रंश मतलब क्या था? पतन रूप, ठीक है, पतन होना। हमने बताया अपभ्रंश वैसे एक भाषा भी है, क्योंकि देखिए अगर पूछेगा कि हिंदी अब किसकी अपभ्रंश है दोस्तों, तो बताएंगे आप क्या, अपभ्रंश की अपभ्रंश है ना, क्योंकि दोस्तों अपभ्रंश के बाद हिंदी आती है। उसी प्रकार संस्कृत भाषा के बाद कौन सी आती है? पाली। तो ये क्वेश्चन भी आपके यूपीएसआई 2021 में पूछा गया है कि संस्कृत भाषा की अपभ्रंश कौन सी है, तो पाली है। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपभ्रंश कौन हो जाएगी दोस्तों, पाली हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब देखिए, देखिए यहां से कितने सारे क्वेश्चन पूछेंगे हम आपको बाद में दिखाते हैं, पहले समझिए। अब समझिएगा प्रथम प्राकृत यानी पाली को ही प्रथम प्राकृत बोलते हैं, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो प्रथम प्राकृत यानी पाली के अंतर्गत ही अभिलेखी प्राकृत या अभिलेखी प्राकृत भी कहा जाता है, यानी कि पाली के अंतर्गत ही दोस्तों अभिलेखी प्राकृत या शिलालेखी प्राकृत भी कहा जाता है, पाली को ही कहा जाता है, ठीक है। प्रथम प्राकृत यानी पाली को ही अभिलेखी प्राकृत या फिर शिलालेखी प्राकृत कहते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी में अभिलेख और शिलालेख लिखने की भी प्रचलन शुरू हो गया था, मतलब इसी भाषा में, पालि भाषा में अभिलेख और शिलालेख भी लिखे गए हैं, ठीक है, बिल्कुल अच्छे समझ गए होंगे। चलिए अब अगला पॉइंट है दोस्तों कि गौतम बुद्ध द्वारा सभी उपदेश पालि भाषा में ही दिए गए हैं, और ये बता दें कि यही क्वेश्चन यूपीएसआई में भी पूछा गया और यूपीएसआई में भी पूछा गया 2021 में, ठीक है। तो याद रखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि गौतम बुद्ध की भाषा कौन थी? पालि भाषा थी। देखिए अगर बौद्ध धर्म से कुछ भी पूछ ले कि बौद्ध धर्म के त्रिपिटक किसमें लिखे गए, आप बोलेंगे पालि में। बुद्ध की भाषा कौन थी? पाली। बौद्ध धर्म की भाषा कौन थी? पाली थी। बौद्ध धर्म में कुछ भी लिखा गया किसमें लिखा गया? पाली में। बौद्ध धर्म में प्रवचन किसमें दिए गए? पाली में। मतलब कुछ भी पूछेगा आपको पालि भाषा से अलग नहीं बोलना है बौद्ध धर्म के बारे में, ठीक है। चलिए अब समझिए बौद्ध धर्म के साहित्य जो त्रिपिटक है, देखिए त्रिपिटक मतलब देखिए पिटक का अर्थ होता है टोकरी, ठीक है। त्रिपिटक यानी तीन इनके ग्रंथ हैं, जैसे हमारे में होता दोस्तों हिंदू में क्या है, रामायण हो गया और दोस्तों महाभारत हो गया, इस तरीके से दोस्तों पवित्र ग्रंथ है। इसी प्रकार से इनके तीन पवित्र ग्रंथ हैं जिनके समूह को हम क्या बोलते हैं, त्रिपिटक, और ये भी पालि भाषा में ही लिखे गए हैं। कौन कौन से हैं तो मैं आपको गिना दूं दोस्तों। सुत्त पिटक याद रखेंगे जिसमें गौतम बुद्ध के उपदेश बताए गए क्या क्या आपको करना है। विनय पिटक में आपका आचार आचार व्यवहार कैसा होना चाहिए, किससे कैसे आप बात करेंगे, और अभिधम्म पिटक में दर्शन से संबंधित बातें बताई गई। सब किसमें लिखी गई तो आप बताएंगे किसमें दोस्तों, पाली में, ठीक है। बिल्कुल अच्छे से समझ में आया। चलिए अब और सुनिए, देखिए जो आपके बौद्ध धर्म के कुछ चीजें हैं, जैसे दीपवंश हो गया, महावंश हो गया, मिलिंदपन हो गया, अट्ठकथा हो गया दोस्तों, ये साहित्य जो है ना, ये सभी देखिए सभी सभी किससे संबंधित हैं दोस्तों, किससे हैं तो बौद्ध धर्म से। इन सभी ग्रंथों को भी पालि भाषा में ही लिखा गया। और आपको बता दें कि पालि भाषा में तीन व्याकरण ग्रंथ उपलब्ध हैं। कितने? तीन व्याकरण ग्रंथ उपलब्ध हैं दोस्तों। पहला हो गया कच्चान, ठीक, कच्चान दोस्तों आपको पता है कच्चायन पहले व्याकरण भी थे, ये क्वेश्चन भी पूछा गया, ठीक है। दूसरा हो जाएगा दोस्तों मोगलान व्याकरण और तीसरा हो जाएगा शब्द नीति, ठीक है। समझ गए होंगे बिल्कुल अच्छे से कि पाली भाषा है क्या, ठीक है। अब देखिए पाली भाषा कहाँ से आई, कैसे, इसके बारे में बहुत सारे विद्वान के बहुत सारे मतभेद हैं। तो देखिए कौन क्या मानता है, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं, बस हम इसको पढ़ा रहे हैं आपको, ये पूछा आपके एग्जाम में नहीं जाएगा बिल्कुल। तो विद्वान कौन है और कहाँ को मानते हैं, देखिए श्रीलंकाई बौद्ध तथा चाइल्डर्स क्या बोलते हैं कि ये मगध की भाषा है। और दोस्तों वहीं बात कर लें वेस्टरगार्ड तथा स्टेनकोरो कहाँ मानते, कहते हैं ये उज्जैनी या फिर विंध्य प्रदेश की भाषा है। और ग्रियर्सन व राहुल सांकृत्यायन कहाँ की मानते हैं इसको, तो ये मगध की भाषा कहते हैं। ओल्डन वर्ग क्या कहते हैं, ये कलिंग की भाषा है। और रीज डेविड, डेविड दोस्तों क्या बोलते हैं, कहते हैं कौशल की भाषा है। और सुनीति चटर्जी क्या बोलती है, उदय नारायण त्रिपाठी क्या बोलते हैं, मध्य देश की भाषा है। देवेंद्र नाथ क्या कहते हैं कि मथुरा के आसपास की भाषा है। तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, इसको आपको पढ़ने और लिखने की भी आवश्यकता नहीं है अपने नोट्स में, ठीक है। देखिए आप नोट याद कर लेना कि सर्वसम्मत से विद्वानों ने पाली भाषा का प्रदेश मध्य प्रदेश की बोली को स्वीकार किया। मतलब ये ज्यादातर लोगों ने क्या बोला, ये मध्य देश की भाषा है, मध्य प्रदेश की भाषा है। कौन सी? आपकी पाली, ठीक है। अब देखिए पाली शब्द में कुछ आपको पता है पहले संस्कृत थी तो संस्कृत को थोड़ा सा सरल किया गया, उसमें पाली भाषा। देखिए पाली भाषा के कुछ शब्द देख लेते हैं, ठीक है। जैसे अक्षर, जैसे संस्कृत में इस तरह अक्षर लिखे हैं तो पाली भाषा में अक्षर कहते हैं, अक्षर को क्या बोलेंगे, अक्षर कहेंगे। देखिए आर्य को क्या बोलते हैं, आर्य बोलते हैं। चक्र को क्या बोले, चक्र बोलते हैं पाली भाषा में, ठीक है। दुख को दुख बोलते हैं, दुख है ना, ठीक है। इस तरीके से क्षेत्र को खेत बोलेंगे, मार को मग बोलेंगे, मोच को मोख बोलते हैं, सत्य को सत्य बोलते हैं। तो ये पाली भाषा ही है कुछ, ठीक है, समझ गए होंगे। अब चलिए एक बार आपको पाली में जो इंपॉर्टेंट उसको बताते हैं क्या क्या, आपको दोबारा से एक बार रिवीजन करवा दें कि देखिए सबसे पहले इसका समय कितना है, 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक। पाली का अर्थ क्या होता है, बुद्ध वचन, ठीक है। और पाली का प्रथम देश भाषा क्या है, देश भाषा। अगर आपसे पूछेगा देव भाषा क्या है तो आप संस्कृत बताएंगे, आर्य भाषा क्या है संस्कृत बताएंगे, और हिंदी की जननी कौन है तब भी संस्कृत बताएंगे आप, ठीक है। मगर जहां पूछेगा देश भाषा वहां पाली बता देंगे। प्रथम प्राकृत किसको कहते हैं, पाली को प्रथम प्राकृत कहते हैं। और पाली भाषा के प्रथम व्याकरण कौन है, कच्चायन है। कौन है, कच्चायन, बहुत इंपॉर्टेंट। और संस्कृत भाषा की अपभ्रंश कौन है, पाली, यानी कि संस्कृत का बिगड़ा हुआ रूप क्या है, पाली, क्योंकि संस्कृत के बाद पाली तो बनी है, है ना। ये सभी सभी क्वेश्चन आपके यूपीएसआई में पूछे गए हैं। उसके अलावा दोस्तों ये आपको याद रखना कि गौतम बुद्ध ने किसमें उपदेश दिया, किस भाषा में, तो पाली भाषा में। ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, यूपीएसआई यूपीएसआई बहुत जगह आपको मिल ही जाएगा। और जो त्रिपिटक है दोस्तों, कौन कौन से, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये भी आपके पाली भाषा में ही लिखे गए हैं दोस्तों, तो इनको आप याद कर लेंगे। बस इतना ही आपका पाली भाषा से इंपॉर्टेंट है कि भैया प्रथम व्याकरण कौन है, ठीक है, और प्रथम प्राकृत किसको कहते हैं, और गौतम बुद्ध की कौन सी भाषा थी, ठीक है। गौतम बुद्ध की भाषा, बौद्ध धर्म के कुछ भी लिखा गया वो आपका पाली में ही लिखा गया, ठीक है। तो ये चीज आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखना है।
ठीक है, अगला है दोस्तों प्राकृत। देखिए प्राकृत के बारे में बात कर लें तो प्राकृत के बारे में आपको समझना होगा कि देखिए प्राकृत का आ, समय कब से कब तक है। देखिए एक तक वो खत्म हो गई थी पाली, फिर दोस्तों एक ईस्वी से लेकर के पांच सौ ईस्वी तक प्राकृत चलेगा। और प्राकृत की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर दोस्तों कौन है, महावीर स्वामी द्वारा सभी के सभी उपदेश प्राकृत भाषा में दिए गए हैं। ठीक है, याद रखेंगे ये आपके यूपीएसआई का क्वेश्चन है कि प्राकृत, देखिए क्वेश्चन पूछेगा कि महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए, तो प्राकृत भाषा में। ठीक है, चलिए जैन ग्रंथ जो है दोस्तों, जैन धर्म के जो भी ग्रंथ थे वो सभी सभी दोस्तों लगभग सभी तो नहीं कह सकते, मगर दोस्तों ज्यादातर आपके इसी में लिखे गए प्राकृत में। याद रखेंगे जैन ग्रंथ जिन्हें हम आगम साहित्य कहते हैं, जो जैन ग्रंथ दोस्तों जिन्हें हम आगम साहित्य के नाम से जानते हैं, वो भी किसमें लिखे गए हैं, प्राकृत में। ठीक है, और हेमचंद्र ने प्राकृत व्याकरण नाम की एक पुस्तक लिखी थी। हेमचंद के अनुसार दोस्तों प्राकृत का जन्म किससे हुआ है, संस्कृत से हुआ है। ठीक है, हेमचंद कहते हैं कि जो प्राकृत है ना इसका जन्म संस्कृत से हुआ दोस्तों, इसको ज्यादा आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। और एक चीज यह याद रखेंगे, ये आपके यूपीएसआई 2021 में पूछा गया कि प्राकृत का पाणिनि किसको कहते हैं, तो प्राकृत का पाणिनि किसको कहते हैं, हेमचंद्र को हम प्राकृत का पाणिनि कहते हैं। ठीक है, तो यहां से याद रखेंगे दोस्तों सबसे बड़ी चीज क्या है कि प्राकृत भाषा में किसने उपदेश दिए, तो महावीर स्वामी जी ने। ठीक है, इसी में दोस्तों इनके आगम साहित्य लिखे गए हैं। आपसे पूछ ले प्राकृत का पाणिनि किसको कहते हैं, तो हेमचंद को कहते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन हम आपसे करेंगे, आपको जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। ठीक है, कि भैया हिंदी का पाणिनि किसको कहते हैं, हिंदी का पाणिनि किसको कहते हैं, हिंदी का पाणिनि किसको कहते हैं, ठीक है, बताइएगा। चलिए अब देखिए प्राकृत कुछ रचनाएं देख लें। देखिए सर्वसेन द्वारा लिखी गई हरविजय है, है ना, और प्रसवसेन द्वितीय द्वारा रावण बाहु है, और उद्योतन द्वारा लिखा गया है कुवलवा माला। ठीक है, कुवलया माला। चलिए कौतूहल किसकी है, लीलावती। दोस्तों कौतूहल देखिए जो इंपॉर्टेंट है इसमें कौतूहल और अब्दुल रहमान। तो कौतूहल दोस्तों लीलावती है, लीले तो, ठीक है, कौतूहल किसकी रचना, सॉरी कौतूहल द्वारा लीलावती लिखी गई है, और अब्दुल रहमान जी द्वारा कौन सी लिखी, संदेश रासक। यहां से एक चीज आपको याद रखना है, ये वाला आपका यूपीएसआई में पूछा गया है, किसमें, यूपीएसआई 2021 में पूछा गया और 17 में भी। याद रखेंगे अब्दुल रहमान की रचना कौन सी, संदेश रासक। देखिए संदेश रासक पहली मुस्लिम द्वारा लिखी गई कोई रचना है, ठीक है, और और मुस्लिम प्रथम कवि कौन है, तो अब्दुल रहमान को ही माना जाता दोस्तों। ठीक है, तो याद रखेंगे। और मैं आपको बता दूं कि विकास की दृष्टि से अपभ्रंश की पूर्वकालीन अवस्था का नाम ही प्राकृत है। ठीक है, आपको पता भी है कि अपभ्रंश से पहले कौन आती है दोस्तों, तो प्राकृत ही तो आती है। ठीक है, अब देखिए समझिएगा। अब देखिए हमने देखा पहले क्या आती, संस्कृत थी, संस्कृत के बाद क्या आएगी, पाली आएगी, पाली आई, ठीक है, और पाली के बाद क्या, प्राकृत आई, अब प्राकृत के बाद क्या है, अपभ्रंश आई। तो देखिए इसमें पूछा क्या गया है, विकास की दृष्टि से अपभ्रंश की पूर्वकालीन अवस्था क्या है, अपभ्रंश से पहले क्या है, तो प्राकृत ही तो है। ये भी आपके 2021 यूपीएसआई में पूछा गया क्वेश्चन है। तो प्राकृत से आपको क्या याद रखना है कि ये भैया किसकी इसमें किसने उपदेश दिए? तो महावीर स्वामी जी ने, ठीक है। ये आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखना है। और प्राकृत का पाणिनि किसको कहते हैं, ये भी याद रखना है। चलिए अब अपभ्रंश देखते हैं। देखिए अपभ्रंश का कार्यकाल ही पूछ लिया गया है आपके यूपीएसआई 2021 में। पूछा गया था अपभ्रंश का काल समय क्या है, तो 500 ईस्वी से लेकर के 1000 ईस्वी तक, ठीक है। वैसे अपभ्रंश की बात करें ना, तो अपभ्रंश का अर्थ होता है बिगड़ा हुआ या फिर गिरा हुआ या फिर पतन, ठीक है। अपभ्रंश का अर्थ क्या होता है? बिगड़ा हुआ, गिरा हुआ या फिर पतन दोस्तों, ठीक है। और अपभ्रंश का सबसे पहले प्रयोग किसने किया है, तो याद रखेंगे पतंजलि ने, वही योग गुरु पतंजलि, ठीक है। तो अपभ्रंश शब्द का सर्वप्रथम प्रमाणिक प्रयोग किसने किया, तो पतंजलि ने किया था अपने महाभाष्य रचना में। और आपको बता दें कि अपभ्रंश का सबसे प्राचीन उदाहरण कौन सा है, तो आपको बता दें अपभ्रंश का सबसे प्राचीन उदाहरण कौन सा है, भरत मुनि का नाट्य शास्त्र। आप जानते होंगे, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि नाट्य शास्त्र किसकी रचना है, तो भरत मुनि। तो आपको बता दें कि अपभ्रंश का सबसे प्राचीन उदाहरण भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में मिलता है, जिसमें अपभ्रंश को विभ्रष्ट कहा गया। क्या कहा गया? विभ्रष्ट कहा गया है अपभ्रंश को। और यहां भी देखेंगे कि आचार्य जो दंडी है ना, उन्होंने काव्यादर्श में अपभ्रंश क्या बोला, आभीर बोला। देखिए आचार्य दंडी की रचना कौन सी है, काव्यादर्श, हम पहले पढ़ा चुके रचनाएं, ठीक है। उसमें इन्होंने अपभ्रंश को आभीर कहा है। और मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर भोलानाथ तिवारी और डॉक्टर उदय नारायण तिवारी के अनुसार भाषा के अर्थ में अपभ्रंश का प्रयोग प्रथम प्रयोग किसने किया था, तो चंड ने किया था अपने प्राकृत लक्षण ग्रंथ में, ठीक है। अगर बात करते हैं क्वेश्चन आए कि भोलानाथ तिवारी व उदय नारायण तिवारी के अनुसार अपभ्रंश का प्रयोग, ठीक है, सबसे पहले किसने किया, तो चंड ने किया था अपने प्राकृत लक्षण में, ठीक है, इनकी ग्रंथ थी। अब आपको बता दें कि देखिए आचार्य किशोरी प्रसाद किशोरी दास वाजपेयी जी हैं, उन्होंने अपभ्रंश को क्या नाम दिया, रणय भाषा कहा, ये उन्होंने कहा है अपभ्रंश को, ठीक है। और देखिए अपभ्रंश को विद्वानों ने विभ्रष्ट भी कहा, हमने बताया, आभीर भी कहा गया है, अवहंस भी कहा है, किसी ने अवहट्ट भी कह दिया, वैसे किसी ने इसको अलग भी कहा है, ठीक है, पटमंजरी कह दिया, अवहत कह दिया, अवहट और अवहट नाम से भी जानते, ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है, ये याद रखेंगे। अपभ्रंश में कुल कितनी ध्वनियां, चालीस। कितनी है? चालीस। मैं आपको बता दूं, पहले जो वैदिक संस्कृत थी, वैदिक संस्कृत में कितनी ध्वनियां थी? बावन थी। फिर लौकिक में कितनी आ गई दोस्तों? लौकिक में अड़तालीस आ गई। अब दोस्तों अपभ्रंश में चालीस हो गई, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपके इसी साल इसी साल यूपीएसआई में पूछा गया कि अपभ्रंश में कुल कितने स्वर हैं? तो दोस्तों आठ स्वर हैं, ठीक है। और दोस्तों आपसे पूछ ले व्यंजन कितने हो गए, तो बत्तीस व्यंजन और आठ स्वर हो जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके यूपीएसआई में पूछा गया है कि अपभ्रंश में कुल कितने स्वर हैं, तो दोस्तों आठ स्वर हैं। अब देखिए आपसे पूछा गया क्वेश्चन है यूपीएसआई में ही, देखिए जहां पर लिखा यूपीएसआई, तो ये यूपीएसआई में पूछा गया क्वेश्चन इसी साल का, ठीक है। अब आपसे एक क्वेश्चन और पूछा गया कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास किससे हुआ है? तो आपको बताना अपभ्रंश। ये भी क्वेश्चन पूछा गया। देखिए आधुनिक मतलब क्या, नवीन, तो सबसे नवीन क्या है? हिंदी। और हिंदी विकास किससे हुआ? तो अपभ्रंश के बाद हिंदी आएगा ना, तो हिंदी का विकास किससे हुआ है? अपभ्रंश से हुआ है। तो याद रखेंगे आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास किससे हुआ है? तो अपभ्रंश से ही हुआ है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अगला है अपभ्रंश में साहित्य रचना सर्वप्रथम बल्लभी के राजा धरसेन द्वितीय। देखिए धरसेन द्वितीय एक में लिख गया तो इसको याद रखेंगे, धरसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है। क्वेश्चन आएगा कि अपभ्रंश में साहित्य का प्रथम सर्वप्रथम रचना किसमें मिलता है? तो बल्लभी के राजा धरसेन द्वितीय के शिलालेख में अपभ्रंश का पहला प्रयोग मिलता है। ठीक है, और आपको बता दें हेमचंद्र ने देसी शब्द संग्रह नाम से एक कोश नागर अपभ्रंश में लिखा था, जिसे अपभ्रंश का व्याकरण कहा जाता है। ठीक है, चलिए और देखिए सात प्रकार के अपभ्रंश प्रचलित हैं अपने उत्तर भारत में। ठीक है, यहां से क्वेश्चन बहुत पूछे गए भाई अपभ्रंश से, यहां से क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे गए हैं कि भैया शौरसेनी, आपसे पूछेगा राजस्थानी किस अपभ्रंश से निकली है? तो शौरसेनी से। ठीक है, अब देखिए शौरसेनी से कौन कौन से निकली हैं? पश्चिमी हिंदी और राजस्थानी, ये दोनों दोनों आपके यूपीएसआई में पूछे गए हैं कि राजस्थानी किस अपभ्रंश से निकली है? तो दोस्तों किससे निकली है? शौरसेनी से। पैसाची अपभ्रंश से कौन कौन निकले हैं? तो लहंदा और पंजाबी। क्वेश्चन कई बार पूछा गया इसी साल यूपीएसआई क्वेश्चन है कि पंजाबी किस अपभ्रंश से निकली? तो पैसाची। ठीक है, और पूछा गया आपको दोस्तों कि सिंधी किस अपभ्रंश से निकली है, सिंधी भाषा किस अपभ्रंश की भाषा है? तो ब्राचड़ से। ठीक है, ये भी यूपीएसआई 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, उसके अलावा दोस्तों पहाड़ी किससे निकली? पहाड़ी भाषा तो खस से। और दोस्तों मराठी किस अपभ्रंश से निकली? तो महाराष्ट्री। ये भी आपके 2021 का ही क्वेश्चन है यूपीएसआई का। उसके अलावा बात कर लें कि अर्धमागधी, देखिए पूछेगा पूर्वी हिंदी किस अपभ्रंश से निकली है, यूपीएसआई 2021 से पूछा गया तो अर्धमागधी से निकली है। ठीक है, वहीं पूछ लें कि बिहारी, बंगाली, उड़िया, असमिया किस अपभ्रंश से निकली? तो मागधी से आपको होता है, मागधी से आपकी बिहारी हिंदी निकली है। और ये क्वेश्चन आपके यूपीएसआई में पूछा गया है। चलिए अब देखिए और क्या क्वेश्चन बनते हैं। तो खड़ी बोली या कौरवी का उद्भव आपके किससे हुआ? शौरसेनी अपभ्रंश से, हम बता चुके हैं, शौरसेनी अपभ्रंश के उत्तरी रूप से हुआ है। ये आपके यूपीएसआई 2021 का क्वेश्चन है। और खड़ी बोली को क्या बोलते हैं? कौरवी बोलते हैं। ठीक है, कौरवी ये याद रखेंगे, हम बोलियों में से पढ़ा देंगे, मगर यहाँ भी याद रखेंगे खड़ी बोली को कौरवी भी कहते हैं, क्योंकि ये दोस्तों कौरव की बोली थी ना, कौरव। ठीक है, चलिए सिंधी भाषा का विकास ब्राचड़ अपभ्रंश से हुआ, हमने बताया है, ऊपर हमने बता भी दिया। ये भी क्वेश्चन पूछा गया आपके यूपीएसआई 2021 में। और यही पूछा गया है कि चंद्र शर्मा गुलेरी ने ही उत्तरी अपभ्रंश को पुरानी हिंदी, देखिए क्वेश्चन कैसे बनता है कि किसने दोस्तों उत्तरी अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा, किसने कहा? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। बहुत इंपॉर्टेंट, इसको याद कर लेंगे। वहीं बात कर ले दोस्तों, विद्यापति ने उत्तरी अपभ्रंश को देसिल बयना कहा है और रामचंद्र शुक्ल ने उत्तरी अपभ्रंश को क्या बोला है? प्राकृताभास हिंदी कहा है। और भोला शंकर और अब्दुल रहमान ने क्या बोला है? अपभ्रंश को अवहट्ट कहा है। और दोस्तों बता दें कि अपभ्रंश भाषा के प्रथम व्याकरणाचार्य कौन है? तो हेमचंद्र हैं। ठीक है, इतना आपको याद कर लेना है जो हमने बताया है। और देखिए जो चीज कहीं पूछी गई उसको आप जरूर याद करिएगा, क्योंकि वो चीजें रिपीट होती रहती हैं। ठीक है, अपभ्रंश के कुछ रचनाकार देख लें, जैसे स्वयंभू।
देखिए स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहते हैं। क्वेश्चन आएगा कि अपभ्रंश का वाल्मीकि, और ये क्वेश्चन आपके यूपीएसआई में पूछा गया कि अपभ्रंश का वाल्मीकि किसको कहते हैं? स्वयंभू। ठीक है, क्यों कहा जाता है? क्योंकि आपको बता दें इन्होंने पौमचरिव रचना लिखी है, जिस ग्रंथ में इन्होंने राम जी का वर्णन करा। जैसे वाल्मीकि ने दोस्तों रामायण में राम जी का वर्णन करा था, उसी प्रकार से स्वयंभू ने दोस्तों राम जी का वर्णन किया है अपने भाषा, अपनी रचना किसमें? पौमचरिव में। ठीक, इसीलिए इनको अपभ्रंश का वाल्मीकि कहते हैं। अगले हैं पुष्पदंत है दोस्तों, इन्हें कृष्ण काव्य का प्रणेता कहते हैं। क्यों दोस्तों? इन्होंने कृष्ण के ऊपर लिखा है। इनकी रचना है महापुराण, है ना, राय कुमार चरिव और जसहर चरिव दोस्तों, जिसमें से जसहर चरिव इंपॉर्टेंट है। अगले हैं धनपाल, इनकी रचना दोस्तों क्या रचना का नाम है? भविष्यत कहा, यानी कि भविष्यदत्त कथा भी कहते हैं, जो कि अपभ्रंश का पहला प्रबंध काव्य। क्वेश्चन आएगा कि अपभ्रंश का पहला प्रबंध काव्य कौन सा है? तो भविष्यत कहा है। ठीक है, अगले हैं कुललाभ दोस्तों, कुललाभ की रचना है ढोला मारूरा दूल्हा वीरा दोस्तों इंपॉर्टेंट है। और जिन दत्त सूरी की कौन सी है रचना? जिन उपदेश रसायन और रास नृत्य गीत और रस काव्य दोस्तों। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं अवहट दोस्तों। अवहट भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अवहट का समय कितना बताया हमने? 900 ईस्वी से लेकर के 1100 ईस्वी तक दोस्तों। अब देखिए अवहट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ज्योतिरीश्वर ठाकुर ने अपने वर्ण रत्नाकर ग्रंथ में। किसमें दोस्तों? ज्योतिरीश्वर ठाकुर ने अपने वर्ण रत्नाकर ग्रंथ में अवहट का प्रयोग किया था। ठीक है, अब देखिए यहां से क्वेश्चन क्या बनेंगे, याद रखेंगे। अपभ्रंश के ही परावर्ती रूप को अवहट्ट बोलते हैं। हम कई बार बता चुके कि अवहट्ट और अपभ्रंश लगभग किसी किसी ने एक ही माना। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार बना है कि अवहट्ट का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो विद्यापति ने किया। ठीक, किस रचना में? तो कीर्तिलता और कीर्ति पताका। क्वेश्चन आएगा कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका किसकी रचना है? तो विद्यापति की पूछेगा। अवहट्ट कीर्तिलता किस भाषा में लिखी गई? तो अवहट्ट में। कीर्ति पताका किसमें लिखी गई? अवहट्ट में। ठीक है, अवहट्ट का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? विद्यापति ने। क्वेश्चन आपके यूपीएसआई 2021 में पूछा गया। देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि विद्यापति जी ने अवहट्ट में दो ग्रंथ की रचना, कितने ग्रंथों की रचना की? ये क्वेश्चन आया था कि विद्यापति ने अवहट्ट भाषा में कितने ग्रंथों की रचना की? दो। ठीक है, यूपीएसआई का ही क्वेश्चन है दोस्तों। और ये क्वेश्चन भी पूछा गया कि डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी ने अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी को ही अवहट्ट बोला। कहा है कि जो अपभ्रंश है और आधुनिक यानी आधुनिक आर्य भाषा कौन सी? हिंदी, उसके बीच की कड़ी को क्या बोला है? अवहट्ट कहा। यह भी आपके यूपीएसआई 2021 का ही क्वेश्चन है, तो याद रखेंगे। बहुत अच्छे से हम पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, एक एक चीज आपके लिए जुटा रहे हैं। तो अब करना क्या है, अगला पार्ट हम दोस्तों तीसरा पार्ट कल लेके आएंगे। और आपको बता दें कि आपको करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा दोस्तों, क्योंकि इससे अच्छा प्लेटफॉर्म आपको मिलने वाला भी नहीं है। और मैं यकीन के साथ कहता हूं, अगर इतनी अच्छी हिंदी कोई आपको पढ़ा दे तो हमें बता दीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट छोड़ के जाइएगा कैसा लगा आपको हमारी वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, thank you. और उसके पहले बता दें ये हमारे दोस्तों ई बुक हैं, ठीक है, तो अगर आप इन्हें परचेज करना परचेज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। व्हाट्सअप करके दोस्तों ये आपका नंबर है seven nine zero five four one nine two five one पे, ठीक है। और एक बार फिर से बताएंगे कि प्ले लिस्ट में हमने दोस्तों अगर इसको ऑनलाइन भी ई-बुक खरीदना चाहते हो उसका भी लिंक हमने दे दिया। और दोस्तों हर एक चीज़ का हमने प्ले लिस्ट बना दिया है, चाहे वो UP POLICE का हो या फिर दोस्तों वनरक्षक या फिर दोस्तों आपके वीडियो का। Thank you, धन्यवाद।